Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number ये 279 है। ये टेस्ट सीरीज यूपीपीएससी पीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम इंपॉर्टेंट currentaffairs के प्रश्नों पर ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुछ सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना भी सोचना कि आंसर क्या होगा। तो निम्नलिखित को सही सुमेलित कीजिए। एक तरफ है युद्ध अभ्यास और दूसरी तरफ है उसके भागीदार देश, मतलब जिन दो देशों के बीच वो संयुक्त सैन्य अभ्यास होते होंगे। और ये है आपके लिए कूट, अल नजा, मैत्री युद्ध अभ्यास और नोमैडिक एलिफेंट। तो सही सम सुमेलित क्या होगा इनका? अल नजा, अल नजा हो जाएगा भारत ओमान के बीच। जो मैत्री है वो है भारत और थाईलैंड के बीच। जो युद्धाभ्यास है उसका नाम ही युद्धाभ्यास है, वो होता है भारत और अमेरिका के बीच। और नोमैडिक एलिफेंट है भारत और मंगोलिया के बीच। कई बार प्रश्न बने एग्जाम में इससे। तो ए का टू, बी का वन, ए का टू, बी का वन, सी का फोर, डी का हो गया थ्री, ऑप्शन नंबर बी। तो यह है युद्धाभ्यास और यह है भागीदार देश। अल नजा होता है भारत ओमान के बीच, मैत्री होता है भारत थाईलैंड के बीच, युद्धाभ्यास होता है भारत अमेरिका और भारत और मंगोलिया के बीच होता है nomadic elephant. Question number two पर आ जाइए। किसे वर्ष 2024 के लिए रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार नहीं प्रदान किया गया है? बताइए। The Nobel prize in chemistry 2014 John M Jumper को, डेविड बेकर को, जेम्स पीबल्स को, डेमिस हसबिस को। डेमिस हसबिस है इसमें, डेविड बेकर है इसमें, जॉन जंपर है इसमें, जेम्स पीबल नहीं है। जॉन जेम्स पीबल फिजिसिस्ट हैं, मतलब भौतिकी के क्षेत्र में इनको वर्ष 2019 के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, James Peebles. देखिए, हाल ही में Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा वर्ष 2024 के लिए डेविड बेकर को कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिज़ाइन के लिए और डेमिस हसबिस एवं जॉन जंपर को प्रोटीन की संरचना की भविष्यवाणी के लिए रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान है? वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2024 में भारत है फोर्टीन्थ, चौदहवें स्थान पर। तो वैश्विक आतंकवाद सूचकांक यानी ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जीटीआई में भारत चौदहवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट के मुताबिक आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित जो देश है वो है बुर्किना फासो। ठीक है, बुर्किना फासो। और ये जो रिपोर्ट है जीटीआई रिपोर्ट को टेररिज्म ट्रैकर और अन्य स्रोतों के डेटा का उपयोग करके think tank Institute for Economics and Peace के द्वारा तैयार किया जाता है इसको। ये जो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स है कौन तैयार करता है इसको? Institute for Economic and Peace. और यह सूचकांक या इंडेक्स या रिपोर्ट एक देश में आतंकवाद के प्रभाव का अध्ययन एवं विश्लेषण करता है या करती है।
इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके Paid Telegram Group से जुड़कर क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? यह है आर्द्रभूमि स्थल और यह है वो राज्य। काजू वैली पक्षी अभ्यारण्य के सामने केरल लिखा है, तबा जलाशय के सामने तमिलनाडु लिखा है, काजू वैली पक्षी अभ्यारण्य के सामने मध्य प्रदेश लिखा है। दो दो बार हो गया, क्या हो गया ये? एक में नंजर नजरायण नजरायण पक्षी अभ्यारण्य लिखना था। देखिए, तवा जलाशय तो मध्य प्रदेश में है तो गलत है। तवा जलाशय काजू वैली तमिलनाडु में है, सामने केरल लिखा है, नीचे भी काजू वैली मध्य प्रदेश, तीनों के तीनों गलत हैं, कोई भी सही नहीं है यहाँ पर। एक में नजरायण डालना था, चलिए कोई नहीं। तो अगस्त 2024 में नए वाले आर्द्रभूमि स्थल हैं जो अगस्त 2024 में शामिल किए गए, जिनके बाद बयासी से भारत में आर्द्रभूमि स्थल की संख्या पचासी हो गई है, ठीक है, वर्तमान में। तो अगस्त 2024 में शामिल की गई जो आर्द्रभूमियाँ हैं, तीन आर्द्रभूमियाँ वो हैं नजरायण पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु का और तवा जलाशय मध्य प्रदेश का और काजू वैली पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु का, तमिलनाडु के विल्लुपुरम जिले में कोरोमंडल तट पर है। तो एक में नजरायण डालना था, तीनों इनकरेक्ट करवाने थे, वो डी होता उसका आंसर, तो डी ही है फिलहाल आंसर भी। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है? बयालीसवां, चौंतीसवां, बत्तीसवां या पचपनवा? अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत का स्थान है ऑप्शन नंबर ए बयालीसवां, ठीक है, पचपन देशों में बयालीसवां। तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत को पचपन प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में बयालीसवां स्थान मिला है। इस सूचकांक में भारत का स्कोर कितना है? कुल अड़तीस दशमलव छः चार प्रतिशत। और इस सूचकांक में संयुक्त राज्य अमेरिका पचानवे दशमलव चार आठ प्रतिशत स्कोर के साथ शीर्ष स्थान पर है। उसके बाद यूनाइटेड किंगडम दूसरा है और फ्रांस तीसरा है इसमें। और इस रिपोर्ट को कौन प्रकाशित करता है? अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स का वैश्विक नवाचार नीति केंद्र अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक के मूल्यांकन के लिए और प्रकाशन के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, कुछ भी चार ऑप्शंस आते हैं, आ सकते हैं कि विश्व बैंक निकालता है इसको, ठीक है, या फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष निकालता है, विश्व आर्थिक मंच निकालता है, तो कौन निकालता है? चैम्बर ऑफ कॉमर्स का नवाचार नीति केंद्र, अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स का वैश्विक नवाचार नीति केंद्र अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक को जारी करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक यानी करप्शन परसेप्शंस इंडेक्स 2023 की बात हो रही है। भारत 180 देशों में तिरानवे स्थान पर है और इस सूचकांक में जीरो स्कोर का मतलब है उस देश की छवि साफ है और हंड्रेड स्कोर का मतलब है वह देश बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचारी है।
ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 180 देशों में भारत तिरानवे स्थान पर है, ठीक है। ये दूसरा वाला गलत है, उल्टा फुल्टा लिखा है। इस सूचकांक में अगर ज़ीरो स्कोर है ना तो उसका मतलब उस देश की छवि साफ़ है। अगर स्कोर जितना बढ़ता जाएगा, अगर सौ हो गया तो सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचारी हो गया वो, ठीक है। हाँ सॉरी, उल्टा ही बोल दिया। इस सूचकांक में ज़ीरो स्कोर का मतलब है सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचारी है वो, ठीक है। जैसे जैसे स्कोर बढ़ता जाएगा तो उसका मतलब ये हुआ उस देश की छवि साफ है। तो दूसरा वाला गलत है, पहला वाला करेक्ट है। सही पूछा है तो केवल एक सही है इसका आंसर। यानी आपको कम भ्रष्टाचारी होना है तो आपके पास स्कोर होना चाहिए। देखिए, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2023 में भ्रष्टाचार बोध सूचकांक या करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में भारत 180 देशों में तिरानवे स्थान पर है, ठीक है। तो पहला वाला करेक्ट हो गया। और इस सूचकांक में ज़ीरो का मतलब है बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचारी और सौ का मतलब है कि उस देश की छवि साफ है, तो दूसरा वाला गलत है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? सातवां, भारत का स्थान है सातवां, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। ये जितने तेईस वाले हैं ना, इनकी रिपोर्ट या तो नवंबर में आई होगी या दिसंबर में आई होगी या जनवरी 2024 में आई होगी, ठीक है। तो वो तेईस के ही काउंट होंगे। अब चौबीस वाली जो है वो दिसंबर 2024 में आएगी या पच्चीस में आएगी, जनवरी पच्चीस में, तो वो चौबीस वाले काउंट होंगे। तो जो तेईस वाला वो तेईस वाला है, इनको उल्टा पुल्टा मत कर देना। और पूछेगा भी यही, क्योंकि उस समय तक एग्जाम हो लेगा। देखिए, आठ दिसंबर 2024 को German Watch, Climate Action Network International तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट द्वारा संयुक्त रूप से जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 जारी किया गया, ठीक है। और नया वाला अभी तक जारी नहीं किया गया है। और यह सूचकांक, यह इस सूचकांक का उन्नीसवां संस्करण था और भारत इस सूचकांक में सत्तर दशमलव दो पाँच स्कोर के साथ सातवें स्थान पर था। तो भारत कौन से स्थान पर है? सातवें स्थान पर है। यह भी पूछा जा सकता है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक को कौन जारी करता है? यूएनईपी यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम करता है क्या? नहीं। तो कौन करता है? German Watch, Climate Action Network International तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट, ये तीनों मिलकर जारी करते हैं। तो कौन सी रिपोर्ट कौन सी संस्था जारी करती है, इस पर भी प्रश्न पूछ लिया जाता है एग्जाम में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रही ट्रैकोमा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अब ये ट्रैकोमा है क्या, वो आपको ऑप्शंस पढ़कर पता चलेगा। तो यह एक संक्रामक बीमारी है जो क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस नामक विषाणु की वजह से होती है। इस बीमारी से निजात पाने में भारत ने दक्षिण पूर्व एशिया में प्रथम स्थान हासिल किया है। समय से इलाज ना किए जाने पर भी इससे अंधेपन की समस्या नहीं हो सकती और हाल ही में भारत ने इस बीमारी को भारत से पूरी तरह से खत्म कर दिया है। तो चार हैं, कोई एक ही करेक्ट होगा, इसमें तीन गलत होंगे।
देखिए क्लेमाइडिया पहली बात तो ये बैक्टीरिया है, जीवाणु नहीं है। तो ट्रैकोमा बीमारी जो है वो क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस नामक एक बैक्टीरिया के द्वारा होती है होती है, वायरस के द्वारा नहीं। और इस बीमारी से भारत, इस बीमारी से निजात पाने में भारत ने दक्षिण पूर्व एशिया में तीसरा स्थान हासिल किया है, पहला नहीं। समय पर इलाज ना किया जाए तो इससे अंधेपन की समस्या हो सकती है। और हाल ही में भारत ने इस बीमारी को भारत से पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है, रेडिकेट कर दिया है। केवल डी इसमें सही है। तो भारत में आँखों आँखों में होने वाली बीमारी जो है ट्रैकोमा पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। यह एक संक्रामक बीमारी है जो क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस नामक एक बैक्टीरिया के द्वारा होती है, ना कि वायरस। अगर समय पर इलाज ना किया जाए तो इससे अंधेपन की समस्या हो सकती है। इस बीमारी से निजात पाने में भारत ने नेपाल, म्यांमार के बाद दक्षिण पूर्वी एशिया में तीसरा स्थान हासिल किया है। तो पहला स्थान पर नेपाल और दूसरे पर ख़त्म किया म्यांमार ने और भारत ने ख़त्म किया तीसरे पर। तो तीनों के तीनों गलत हैं, केवल चौथा सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? टीबी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होने वाला एक जीवाणु संक्रमण है। इंडिया टीबी रिपोर्ट 2024 के मुताबिक मुताबिक विगत पाँच वर्षों में टीबी या क्षय रोग से होने वाली मृत्यु दर बढ़ी है। देखिए, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है तो वो जीवाणु ही हो गया, तो ठीक है पहला वाला। विगत पाँच वर्षों में कम हुई है कम टीबी से मरने वालों की संख्या, बढ़ी नहीं है। 2025 तक लक्ष्य है, वर्ष 2025 तक भारत को टीबी मुक्त करना, तो केवल पहला ही वाला यहाँ पर सही है, दूसरा वाला गलत है। तो हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इंडिया टीबी रिपोर्ट 2024 जारी की, जिसमें बताया गया है कि तपेदिक या क्षय रोग या ट्यूबरकुलोसिस कह लो या टीबी कह लो के कारण मृत्यु दर वर्ष 2015 में 28 प्रति लाख जनसंख्या से घटकर वर्ष 2022 में 23 प्रति लाख जनसंख्या हो गई है। तो घटी है, बढ़ी नहीं है। अब इसी में पाँच वर्ष मान लो, इसी में आठ वर्ष मान लो, तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट जो कह रहा है कि बढ़ी है, बढ़ी नहीं, घटी है। यानी टीबी से मरने वालों की संख्या कम हो गई है। अब क्षय रोग है क्या? तो क्षय रोग माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होने वाला एक जीवाणु जनित रोग है। यह व्यवहारिक रूप से शरीर के किसी भी अंग को प्रभावित कर सकता है, अधिकांशतः फेफड़ों को करता है या फुफ्फुसावरण को। फुफ्फुसावरण क्या होता है? फेफड़ों के चारों ओर की परत। लिम्फ नोड्स, आंत, रीढ़ और मस्तिष्क को प्रभावित करता है। संचरण कैसे होता है इसका? यह एक वायु जनित संक्रमण है जो संक्रमित के साथ निकट संपर्क, विशेष रूप से खराब वेंटिलेशन वाली घनी आबादी जैसे स्थानों में फैलता है। लक्षण क्या है? फेफड़ों की टीबी के विभिन्न सामान्य लक्षण हैं, जैसे कि खांसी के साथ बलगम आना और कभी-कभी खून भी आना, सीने में दर्द, कमजोरी, वजन घटना, बुखार और रात को पसीना आना इत्यादि।
क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। मानव विकास रिपोर्ट, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट या वैश्विक मानव विकास सूचकांक, कुछ भी कह लो इसको, वर्ष 2023-24 के मुताबिक कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? कौन सा देश है शीर्ष स्थान पर? शीर्ष स्थान पर है स्विट्जरलैंड। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी जारी करता है इस रिपोर्ट को। मानव विकास रिपोर्ट तेईस चौबीस के मुताबिक भारत एक सौ तिरानवे देशों और क्षेत्रों में मानव विकास सूचकांक में एक सौ चौंतीसवें स्थान पर है और इस सूचकांक में पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड। ठीक है, भारत के पड़ोसी देशों की बात करें तो भूटान एक सौ पच्चीसवें स्थान पर है, भारत से अच्छी हालत में है। बांग्लादेश भी भारत से अच्छी हालत में एक सौ उनतालीसवें स्थान पर है। नेपाल की हालत भारत से खराब है एक सौ छियालीसवें स्थान पर। पाकिस्तान की हालत और भी खराब है एक सौ चौंसठवें स्थान पर। अगर इस प्रश्न को ऐसे पूछ लो तो वैश्विक मानव विकास सूचकांक दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत कौन से स्थान पर है? एक सौ चौंतीसवें स्थान पर, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न पूछने के तरीके कुछ भी हो सकते हैं, हर तरह से तैयार रहिएगा। तो इसका शीर्षक भी है एक, breaking the gridlock, reimagining cooperation in a polarised world वाली शीर्षक शीर्षक वाली मानव विकास रिपोर्ट तेईस चौबीस के अनुसार भारत जो है, भारत वैश्विक मानव विकास सूचकांक में एक सौ चौंतीसवें स्थान पर है। स्विट्जरलैंड इसमें प्रथम स्थान पर है। यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी द्वारा जारी की गई है और यही जारी करता है इसको। मानव विकास रिपोर्ट वर्ष 1990 से जारी की जा रही है, इसको भी याद रखिएगा। शीर्ष तीन देशों की बात करें तो स्विट्जरलैंड प्रथम स्थान पर है, उसके बाद नॉर्वे दूसरा है, आइसलैंड तीसरा है। सबसे खराब देश है सोमालिया, साउथ सूडान और मध्य अफ्रीकी गणराज्य। भारत एक सौ चौंतीसवें स्थान पर। ट्रिक क्वेश्चन है थोड़ा सा। विगत पाँच वर्षों में निम्नलिखित में से कौन सी विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम नहीं रही? ये भी एक तरीका है प्रश्न पूछने का। वर्ल्ड वेटलैंड डे की थीम पिछले पाँच वर्षों में कौन सी नहीं रही है पूछ लिया इसने। आर्द्रभूमि और जैव विविधता, आर्द्रभूमि और जल, आर्द्रभूमि और मानव कल्याण, ये तो वर्ष 2024 की है तो ये तो है, ये तो है, अपने को ढूंढना है, नहीं रही। आर्द्रभूमि और जल ये वर्ष 2020 की है। आर्द्रभूमि और जैव विविधता ये भी वर्ष 2021 की है। आर्द्रभूमि और सतत विकास नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा डी। क्या आंसर? Option number D. तो वर्ष 2024 में विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम क्या है? आर्द्रभूमि और मानव कल्याण। 2023 की थीम क्या है? वेटलैंड रेस्टोरेशन। 2022 की क्या है? Wetland action for people and nature. और 2021 की क्या है? आर्द्रभूमि और जल यानी वेटलैंड एंड वाटर। और 2020 की क्या है? आर्द्रभूमि और जैव विविधता यानी वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी। और 2019 की क्या है? आर्द्रभूमि और जलवायु परिवर्तन यानी वेटलैंड एंड क्लाइमेट चेंज। तो ऑप्शन नंबर ए में कौन सी है? आर्द्रभूमि और जैव विविधता।
आर्द्रभूमि और जैव विविधता वो 2020 की है, ठीक है। आर्द्रभूमि और जल 21 की है। तो ये ऐसे है, ये 20 है, सॉरी, ठीक है, ये 21 है, ये 23 है, मतलब ये 24 है, और ये कुछ नहीं है, और यही आंसर है। तो 12 प्रश्न एडिट थे ये, मॉर्निंग में 15, ठीक है। इन सभी की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न बनेंगे इनसे।